इनके लब रंगी की छाबरें थी के जिस ने राब्या एहमद हैं दिल्ली से मालूम यह करना चाहती है कि इनकी एक फ्रेंड ने यह कहा है कि इसलाम में मश्रूम खाना हराम है लियाजा आप मश्रूम नहीं खाना और इनसे कहने का मतलब यह है कि यह अभी न्यू मुस्लिम है उन्होंने इसलाम कबूल किया है तो सबसे ब बाते के जब इसलाम कबूल करते हैं तो कुछ परेशानी उनके अपनी ब्रादरी की तरफ से घर की तरफ से उनको फेस करनी पड़ती है तो आप लोग तमाम उनके हक में दूआ भी करें कि अल्ला तबारक बताला इन इसलामी बेहनों की तरफ रहमत की नजर करें और इनके आसानिया फर्माएं इने में से एक राजिया है जैनब है और जितनी भी जहां इसलामी बेहने परेशान है इसलाम कबूल कि अपने घरवालों की तरफ से उनके लिए अल्ला ताला राद का सामान करें तो इनकी एक मुसलिम फ्रेंड है उन्होंने बताया थोड़ी तालीमात उनको देते हुए राभी आहमद को कि मश्रूम खाना यह हराम है, इसलाम के अंदर इसको खाना नहीं चाहिए, देगें सबजी किसी भी किसिम की हो, चाहें वो मश्रूम हो, गोबी, पाला, कालो, कुछ भी हो, तमाम की तमाम खाना उसको जाइज है, इसमें किसी किसम की कोई कराहत नहीं है चाहें इसको किसी चीज़ के साथ मिक्स करके खाएं या सिंगल इसमें कोई हरज नहीं है बलकि इसके हराम होने में लोगों में बहुत जादा मश्हूर है कि मश्रूम का खाना इसको नाजाएज समझते हैं मालूम नहीं क्यों लेकिन इसके खाने में कोई हरज नहीं है ये बिलकुल जाइज है कौरान मजीद में अला तबाराग व इताला फरमाता है या ए इमान वालो सुत्री चीजों को जो लात अबार व इताला आने तुम्हारे को के साफ सुत्री चीजे पाक तयब चीजों को हराम ना ठैराओ लेहाद मश्रूम को खाना बिल्कुल जाइज है और इसमें कोई कराहत वाली बात नहीं है पत्फर ने असल आले पुरनवार बनाया